पुस्तकस्था या विद्या पराहस्तगतम धनम कार्यकाले समुत्पन्ने न सा विद्या न तद्धनम। कई बार हमें आदत होती है कि इसे किसी कागज़ में लिख लेते हैं या किताब में उस चीज़ को टिक करके छोड़ दिया कि बाद में कभी याद कर लेंगे, या हमने अपने पैसे किसी को दे दिए कि इसे आप रख लीजिए, जब मुझे ज़रूरत होगी तो मैं आपसे वापस मांग लूँगा। तो शास्त्र इन दो कथनों के लिए एक श्रेष्ठ वाक्य बताता है। क्या है वो? कहते हैं, पुस्तकस्था या विद्या, पुस्तक की जो विद्या है, पराहस्तगतम धनम, दूसरे को दिया हुआ जो धन है, कार्यकाले समुत्पन्ने, जब बहुत ज़रूरत पड़ती है तो ना ही वो पुस्तक की विद्या काम आती है, ना ही दूसरे को दिया हुआ धन काम आता है। क्योंकि मान लीजिए आपने किसी को अपना कुछ धन रखने के लिए दे दिया कि जैसे ही हमें इसकी आवश्यकता पड़ेगी हमें आपसे वापस मांग लेंगे। अब दूसरे को दिया हुआ धन तो दूसरे का हो गया, अब वो उसकी उस तरह से रक्षा नहीं करेगा जैसे आप उसको संभाल कर रखते। और अगर उसने उसे कहीं इस्तेमाल कर लिया और जिस समय आपको ज़रूरत पड़ी वो नहीं मिला तो उस धन की कोई आवश्यकता रह ही नहीं जाती है। वैसे ही पुस्तक की वो विद्या है जो उस समय आपको कंठस्थ कर लेनी चाहिए। विद्या वही जो यहाँ बसी हुई हो। तो शास्त्र का ये वाक्य बड़ा ही कमाल का है। आगे से अगर कभी ऐसी स्थिति बनती है तो इस श्लोक पर विचार करिए और उसके अनुसार निर्णय लीजिए। पुस्तकस्था या विद्या पराहस्तगतम धनम कार्यकाले समुत्पन्ने न सा विद्या न तद्धनम। ना ही वो विद्या काम आती है, ना ही वो धन, तो उसे अपने पास संजो कर रखें।